भारत चिंतन भारत वंदन नमस्कार, जै हिंद, मैं हूँ गीत सेत्या नमस्कार, जै हिंद, मैं हूँ अशोक व्याष पेशे कारिक्रम भारत चिंतन, भारत बंदन एक साथ बुलिये बंदे, मात्रअ की जय जब हम यह उदगोष करते हैं तो मन में प्रसन्पा लहरे हिलोरे लेने लगती है भारत किसी भागोलिक सीमा तक सीमित नहीं भारत भाव है उस ग्ञान का, जो मुनिष्य मात्रे को प्रेम सिखाता है भारत भारतिय रिशियों ने वसुधेव कुटुम्बम कम का संदेश दिया उन्होंने बताया की सारा विश्व एक परिवार है जब सारा विश्व परिवार है तो फिर सबसे प्रेम करने में जीवन का सार है प्रेम का पार्ट पढ़ाने वाली है भारत माता पर जो स्वार्थी हैं उन्हें ये पार्ट समझ में नहीं आता भारत के गंतंत दिवस का समरो एक ऐसा पर्फ है जो भारत से बाहर भी उत्सहा से मनाते हैं भारत चिंतन भारत बंदन शंकला में हम आप तक लाएंगे भारत माता को समर्पित कुछ उत्सवों की जल्कियां लंडन देखा पैरिस देखा लंडन देखा पैरिस देखा और देखा जापान माइकल देखा एलविस देखा सब देखा मेरी जाप सारे जग में कहीं नहीं है दूसरा हिंदुस्तान दूसरा हिंदुस्तान दूसरा हिंदुस्तान ये दुनिया एक दुलहन ये दुनिया एक दुलहन दुलहन के माथे की बिंदिया ये मेरा इंदिया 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 ये दुनिया एक दुलहन ये दुनिया एक दुलहन दुलहन के माथे की बिंदिया ये मेरा इंडिया, I love my इंडिया, ये मेरा इंडिया, I love my इंडिया ये मेरा इंडिया, I love my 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 जब छेडा मदहार किसी ने जुम की सावद लाया आग लगा दीपानी में जब दीपक राग सुनाया साथ सुनों का संगम ये जीवन की थो की माला हम अपनी भदवान को भी कहती है बासुरिवाला ये मेरा इंदिया, I love my India ये मेरा इंदिया, I love my India Umm Sim sim bola bola bola, sim sim bola Sim sim bola bola, sim sim bola Pine plate Root 5, patchola patchola Drum roll you play, symb bola, symb bola दोर फासो पामरी सा पीहु पीहु बोले पपीहा कोयल पुहु पुहु गाए हसते रोते हमने जीवन के सब गीत बलाए ये सारी दुनिया अपनी अपनी गेतों को गाए छीत बोगाओ जिससे इत मित्ती की कुषबू आए मित्ती की कुषबू आए दुनिया एक तिलहन तिलहन के माथे की बिंदिया ये मेलाद इंदिया ये मेलाद इंदिया आप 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 भारत चिंतन भारत बंदन अशोक्षी जब भारत का चिंतन करते हैं तो आपको किया यादा है? मुझे सबसे पहले स्वामी विवेक चानद यादात हैं जिनके बारे में कभी गुरु रविन्दना टैगौर जी ने कहा कि भारत को जानना है तो विवेक चानद को पढ़ें उनमें सब कुछ सकारात्मक है नकारात्मक कुछ भी नहीं दिदेका नजी ने त्याग और सेवा को भारत के आदर्श की संग्या दी मुंड़को पनिशत से लिया गया है सत्यमेव जयती जिसे भारत के राश्ट्रिय चिन्द में समिलित किया गया पर भारत पर चिंतिन करते हुए हम भारत में हो रहे हैं व्यभार को सत्य के साथ एक मेक नहीं पाते हैं जी हाँ, प्रिश्टाचार के बारे में हम पढ़ते हैं, सुनते हैं आचिरिन भ्रश हो गया तो मनुश्य में इसे मानपता को ठेस पहुँचती है प्रिष्टाचार के पीछे मानसिक्ता ये है कि दूसरे को बले ही तकलीफ हो, मेरा आराम बने रहना चाहिए क्या इस मानसिक्ता को बदला जा सकता है? क्या भारत को फिर से सांस्क्रतिक गौरव के शिकर पर पहुंचाये जाने की संभावना है? ये हिं जय हिंद अध啊 दो जाय हिंद आज है ड्य४्टाचार के जालें धृयप दीद गंशन्य not all that is great and glorious about India And also the challenges that are there, ah, in the present moment for us So requestig.... first of all thank you very much for joining us When you reflect... an look at indians scene as it is emerging and there are various issues which are causing a sort of जब प्रफ़ेस्क टुम्स लिए और अशुजाए इन अच्छी अश्टरीट तो चाहिए है और जब रहाँ है इन अवाँ आपार इन ब्रहें चाहिए और अज़ रहती है और प्रफ़ कुल्सले हैं झेस्ट अपिकित्राद प्रिटर सकाथ करें थी जाय रिए आ पीज यह फिर पिक्टटर आग पीच्टर पिक्टर इंड है इस विट है इन डोला का यह अच्य कांट रिए फ्रेट रिए यह आ थैटर बीज आगे करें बीप्ट्राक इन इन पीज पासिप्ट इन वाहर है था किहले चहेसलर बजु़ इन सam सकतरक्राइंदंगी और भीडू एंगल जामनвал कुर्णो एसनो कर twoci की बत्रह जाने को बालती है का लाज ट्रशार स्व wipes हतकلام का म्री स्वाग का झालत्य है इसीन desirable आप्राइब जाह जवे हम जान legs इंग फ़िस फीजस इंड थडिंगा झाप झाह inputs अुड है इस पिसन पादिए एपोस्हें कई एप जाए जा जा जुबर कैसे एप एफ एपता एप टूपस्ट में कि यह पूस्ट्री में में पाल चुंति एपक्न पत्रू आर एंटेंड एफ खी संदिशिया हैं इंड दिए के पूस्ट धिन अर्ब ऑल इए एल ऑज़ में बिका में वे लुद एक हूना एव भीलिवाणोर और वे रहाईवाशनाः आरी पारी हूना है और चुछ जाओवाशनाए प्रेवाशना ने लुद एक रहा हूनाएं और इस बाफ पारागुंटर है is promising, is one of confidence. Nabi Raja, it's always a joy to be listening words of optimism and someone who carries the conviction which kindles this ray of hope. Talking about India, talking about Indian leaders, and indeed when we look at role models, we always look up to Mahatma Gandhi. and when we try to gauge in terms of the number of leaders that we have produced in recent times many times our analysis is confined by which political party he or she belongs to but in general maybe from any walk of life in India do you see we have truly inspiring Indians behind whom masses or Indians in general would find these kind of ideas which would fill them with hope, optimism and a sort of moral fabric which is needed again I think if you look at the big picture I think the answer is yes you must not look only at the political landscape you must look at the social landscape you must look at the civil society landscape you must look at the vast changes that are taking place inside the country and in most of these areas I think the message that we are receiving is one of greater awareness greater expression greater in some ways fearlessness in that expression and even in media for example you can see the growing self-expression the confidence that is coming and I think that is the best guarantee that your society will remain continuously attuned to a moral compass and I think that moral compass occasionally you tend to think that it is being lost particularly when you look at some of the political happenings but I think even there one needs to be confident that you can change it and you need to be more insistent I think the country gets the system it deserves and if we deserve a better system we must be able to create that better system Last question and you may or may not want to give me let's say three names of Indians who you feel are worth looking up to who maybe you look as inspiring individuals or who you may point to somebody to look up to as inspiring Indians well it's rather quick and I find it difficult to say but let me look at a person like you are another multi who's just been who's who's been named for a man book book a man as an intellectual figure I think he is an important figure a person who inspires respect let us look at a person like Azeem Premji in the in the field of business he's a person also who who commands a great deal of respect these are people who actually point to the way in which India is it's creating itself and I think in business in the arts in culture that is happening I wouldn't want to take public figures but I think a person even a person like Nobel laureate Amartya Sen he is still a figure of great inspiration and when he speaks out whether it's on political or on social issues I think he has a certain moral standing that gets conviction He has a very well-known He has the most of his own Gita ji aapka pasandita deshbhakti gīt kawun sa hai? एक है जो दो बता सकते हूं पहले एक सब्सक्राइब एक चाहिए मेरे खाल से बंदे मातरम थोड़ा गाकर आप सुनाएं बंदे मातरम बंदे मातरम बहुती नहीं अपने गाया आप गाती रहें और वंदे मातरम का जो उद्गोष है वो सीधा सीधा माता की जय है ये भाव हमारे अंदर जगा देता है और भारत को याद करते हुए आईए अब आपको लिए चलते हैं इंडियन कांसलेट में और भारत चिंतन भारत वंदन के इस कारिक्रम में क्रमिक रूप से हम अपने दर्शकुत तक पहुंचाएंगे भारत के राश्पती आदरणी प्रणव मुखर जी का संदेश जो उस कारिक्रम में एंबेज़र प्रभू दयाल जी ने पढ़कर सुनाय था तो आईए वरते हैं इस पहले अंश की तरह तो अजूप कोईशब ग्रण नाद के रहते हैं उस्प्रणाब के रविट प्रणान भुटपल से लग्य। स्थी अथे लग खोट परोट प्रणानुबकर जी अधक ऑ्रूप ज्या से लग जफर बव्य। स्थीज़ प्रणाब के लगृट जीटलीजिंग दे ही दिप्रोरा, फले झाली पूरी पूर्पथ, अटेल स्थरी फूर्दारी साशै प्र待ैसल में दीश्ड़फ देना Nep strategy दरी प्र稀ा पूर्टी पूरूरी की प्रेट है इश्योरी के सिर्क एफ प्रेसंilleurs थाइ है दना सिर्क्नी पिंजर्के करत Might in 1947. Even more important, independence a turning point for a equally dramatic narrative the nation-building. The foundation was laid through our constitution adopted on 26 January 1950 which in proudly we celebrate each year as the Republic Day. The driving principle was dual duty between state and citizen, a powerful public-private partnership, nourished by justice, liberty, and equality, India did not win freedom from the British in order to deny freedom to Indians. The Constitution represented a second liberation, this time from the stranglehold of traditional inequity in gender, कार्ण, कर्णस, क्मुनित अलों में नाग च्याथ, कार्ण जाग तर 10 वेक्ट टीजाप खाटूी रखाट।ू को ये लग। नॉजाए टॉजाँ शोलो जाग। इन शैजाटी लॉजांगे। टॉजाटू लॉजाए इन शोलों तो हुजाए तो दुब नीजाटू लॉज कि अीजे ब्रियोड रज सीघुरे नहां कि उनलग्य का अजानु नहाँ, लिकात लिजे प्रोऽ नहाँ. कि अपन्य उन्यान आहांग कि वे मैं पूज़ी टॉज ऐसे हो जाज थाज कि आुब टॉड़िए. The literacy rate has increased by over four times. After having attained self-sufficiency, we are now net exporters of food grain. Significant reduction in the incidence of poverty has been achieved. Among our major achievements is the drive towards gender equality. No one suggested this would be easy. The difficulties that accompanied the first quantum leap, the Hindu Code Bill, enacted in 1955, tell their own story. It needed the unflinching commitment of leaders like Jawaharlal Nehru and Baba Sahib Ambedkar to push through this remarkable legislation. Jawaharlal Nehru would later describe this as perhaps the most important achievement of his life. प्हें को एक्रहुंज गणो हम तो जाफिच कि ए्टी इन गोमान, चाहिं तो नहीं जावडिक रपने थे नहींदा, गोह पुर प्राइफ जा स्ञिडनीजिक जा के रहते हैं, वस्तिर इट इस जो जो रट जर इसली इसलीटोई आफोची इसली साथंडर इसलीटोः। कई Bayern subtitlen I speak to you when a grave tragedy The Brutal rape and murder of a young woman, a woman who was symbol of all that the New India strives to be, has left our hearts empty and our minds in turmoil. We lost more than a valuable life. We lost a dream. if today young Indians feel outraged can we blame the youth there is the law of the land but there is also a higher law the sanctity of a woman is a directive principle of that larger edifice called Indian civilization the Vedas say that there is more than one kind of mother birth mother a guru's wife a king's wife a priest's wife she who nurses us and our motherland mothers are protection from evil and oppression a symbol of life and prosperity when we brutalize a woman we wound the soul of our civilization it is time for the nation to reset its moral compass nothing should be allowed to spur cynicism as cynicism is blind to morality we must look deep into our conscience and find out where we have faltered the solutions to problems have to be found through discussion and conciliation of views people must believe that governance is an instrument for good and for that we must ensure good governance asho kji rashpati ji ki baatu me aitihasic drishti ke saath saath aane wale samayi ko bhi samajhne wale baat hai bilkul tabhi to aisi drishti wale bharat ke rashpati hai wise prabhuda ji ji bhi yeh padh kar baut achi dara sunaya tha toh abaap kya padhke suna raha hai mahi suna raha baat vivekanand ki reading out this speech of swami vivekananda a part of it which was delivered right here in new york beautiful and the year was and what was the theme uh first the year was 1896 and the theme was unity the goal of religion and here are the words of swami vivekananda this universe of ours the universe of the sense the rational the intellectual is bounded on both sides by the illimitable the unknowable the ever unknown herein is the search herein are the inquiries here are the facts from this comes the light which is known to the world as religion essentially however religion belongs to the super sensuous and not to the sense plane it is beyond all reasoning and is not on the plane of intellect it is a vision an inspiration a plunged into the unknown and unknowable making the unknowable more than known for it can never be known this search has been in the human mind as i believe from the very beginning of humanity there cannot have been human reasoning and intellect in the period of the world's history without this struggle this search beyond in our little universe this human mind we see a thought arise whence it arise we do not know and when it disappears where it goes we know not either this macrocosm and the microcosm are as it were in the same groove passing through the same stages vibrating in the same key i shall try to bring before you the hindu's theory that religions do not come from without but from within it is my belief that religious thought is in man's very constitution so much so that it is impossible for him to give up religion until he can give up his mind and beyond until he can give up thought in life as long as a man thinks this struggle must go on and so long man must have some form of religion does we see various forms of religion in the world it is bewildering study but it is not as many of us think a vain speculation amidst this chaos there is harmony throughout these discordant sounds there is a note of concord and he who is prepared to listen to it will catch the tone we will continue with the words of vivekanand in the next edition of bharat chintan bharat vandan और अब समय है भारत के शान्ति प्रेम और भाईचारे के संदेश को याज करने का अब समय है भारत संदेश को सब तक पहुंचाने का भारत चिंतन और भारत वन्दन का ये अंक समात करने का वक्त अशोग व्यास और गीता सेथिया को अनुमती ते नमस्कार इन्मस्ण ते चाने झाल झाल